Hey guys, welcome back. Happy Sunday to everybody. I hope आपका संडे जो है यहाँ पर अच्छा जाए। मार्केट का update जो आज के वीडियो के अंदर हम देखेंगे, क्योंकि संडे हो या मंडे हमारे update तो रोज आने इंपॉर्टेंट हैं, ताकि आप मार्केट के साथ अपडेटेड भी रहें और आप टेक्निकल्स भी यहाँ पर सीखते रहें। तो आज की वीडियो में bitcoin के बारे में बात करेंगे, साथ में यहाँ पर नेक्स्ट जो वीक है वहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग आने वाली है एफओएमसी की, जहाँ पर इन्फ्लेशन रेट्स एक तो आने वाली है उसकी डेट, साथ में यहाँ पर एफओएमसी ये डिसाइड करेगी कि इंटरेस्ट रेट राइज करनी है कि नहीं करनी है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रेट होगी जिसका पूरे फाइनेंशियल मार्केट पे इंपैक्ट आएगा। तो bitcoin के price के अंदर भी वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, तो उसके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर BTC का update देखेंगे, उससे पहले कल के वीडियो में हमने जो बात करी थी वहीं से चीज़ों को जो है यहाँ पर पिकअप करते हैं, लेकिन आज थोड़ा डिफरेंट तरीके से Recap जो है हम यहाँ पर देखेंगे। पिछले एपिसोड में हमने देखा कैसे bitcoin 40,400 के सपोर्ट को बेरहमी से तोड़ते हुए नीचे गिर पड़ा। पर अब सबसे बड़ा प्रश्न यहां पर यह है कि क्या bitcoin डाउनवर्ड मूविंग चैनल की अपर ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट बना पाएगा? क्या यहां से बाउंस फिर से आएगा? और एक सवाल का जवाब जिसका सबको इंतजार, हंड्रेड क्या का है, जानेंगे हम आज के एपिसोड में। तो ये जो डाउनवर्ड मूविंग चैनल है इसके अकॉर्डिंग जो BTC का सपोर्ट एरिया बन जाता है वो वैसे 37,400 है, लेकिन क्या है यहाँ पर हमारे लिए जब भी कोई फॉल आता है उसके बाद फॉलोइंग कैंडल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और उसको नोटिस करना, उसके अकॉर्डिंग मार्केट में चेंज क्या आ रहा है। तो वही जो चीज़ें मैंने यहाँ पर नोटिस करी जिसमें 37,400, वैसे आप अगर देखोगे अभी जो price जिस लेवल पे है 37,400 जिस लेवल पे है, इतना कोई डिस्टेंस यहाँ पर बनता नहीं है। वैसे भी सपोर्ट वाइज भी अगर आप देखोगे एक अच्छा जोन जो है यहाँ पर ये बन जाता है। मैंने यहाँ पर अब ये मॉनिटर किया कि जो कैंडल्स हैं अच्छा फॉर्म हो रही है, थोड़ा सस्टेन करने की कोशिश कर रही है यहाँ पर। यहाँ पर Volume और RSI के अंदर क्या मेरे को कोई डिफरेंस देखने को मिल रहा है, मार्केट सेंटिमेंट में कोई डिफरेंस देखने को मिल रहा है जो ये थोड़ा सा शो करे कि कम से कम एक हल्का बाउंस तो कहीं ना कहीं हमको देखने को मिल जाए यहाँ पर। तो उस अकॉर्डिंग जो चीज़ मैंने यहाँ पर नोटिस करी, आप देख सकते हो करंटली कैंडल जो है थोड़ा सा सस्टेन करने की कोशिश कर रही है। ओवरऑल एक जो चीज़ हमने पहले भी बात करी कि अगर हम देखेंगे price जब इनिशियली फॉल करी तो Volume का ब्रेकआउट आया था, लेकिन अब धीरे धीरे फॉल यहाँ पर जब नीचे और फर्दर हुआ Volume उसको सपोर्ट नहीं करी है क्योंकि डाउनवर्ड मूविंग हमको Volume यहाँ पर दिख रहा है। तो साफ साफ बोल रहा है कि अब डाउन ट्रेंड में यहाँ पर जो सेलर्स हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर एग्जॉस्ट हो रहे हैं, बुल्स धीरे धीरे यहाँ पर एंटर हो सकते हैं। अब इसी चीज़ को मैंने यहाँ पर मैच किया RSI के साथ देखने के लिए कि RSI हमको यहाँ पर क्या चीज़ शो करता है। तो RSI ने कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर शो करी। अगर आप यहाँ पर देखोगे, सबसे पहले ये नोटिस करो यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फेब को कैंडल्स किस लोअर पॉइंट तक यहाँ पर आई थी और RSI किस लेवल तक यहाँ पर आया था। यूजुअली RSI और कैंडल का मूवमेंट एग्जैक्टली मैच यहाँ पर करना चाहिए। उसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारा कैंडल का डाउनवर्ड ये एरिया था वो देखो आप किस जोन में था, और यहाँ पर RSI किस लेवल पे आया था। और उसके बाद price ऊपर जंप करी और जब यहाँ पर करेक्ट हुई, अभी करंटली देखो आप कैंडल्स किस जोन में है और यहाँ पर RSI किस जोन में है। तो ये क्लियरली यहाँ पर क्या बन रहा है, ये ये हिडन बुलिश डाइवर्जेंस जो है यहाँ पर बन रहा है। एक तो इस जोन से भी आप देख सकते हो, अगर आप थोड़ा सा और एक्सटेंड करना चाहो तो इस जोन के अकॉर्डिंग भी उसको यहाँ पर मान सकते हो। तो ये आप देख सकते हो अपना डाइवर्जेंस का chart, hidden bullish divergence. I think अब तो आप सीख गए होगे इसको अच्छे से, है ना। तो ये यहाँ पर फॉर्म हो रहा है, ठीक है। अब ये जब चीज़ हुई, दिस इज गुड, ये शो कर रहा है कि मार्केट में अब जो ट्रेंड रिवर्सल के थोड़े से चांसेस हैं, थोड़ा सा बाउंस हल्का सा वो आने की पॉसिबिलिटी जब यहाँ पर बन जाती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है देखना मार्केट में लॉन्ग्स और शॉर्ट की पोजिशनिंग यहाँ पर क्या चल रही है। अब उसके अकॉर्डिंग जब ये मैंने, मैंने यहाँ पर देखा तो ये अच्छी चीज़ है कि आप फाइनली यहाँ पर डर का माहौल जो है वो थोड़ा यहाँ पर बन रहा है, लोग यहाँ पर थोड़ा सा डर रहे हैं, तो that is good for the market. तो वो पॉसिबिलिटी देता है कि मार्केट में थोड़ा सा बाउंस यहाँ पर आ सकता है। बस ये डर का माहौल बना रहे, ऐसे ही चलता रहे, मंडे तक ऐसा रहे, तो अगले हफ्ते थोड़ी सी रिलीफ जो है हमको specially first half of the week में हमको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। वही चीज़ मैंने Fear and Greed Index से मैच करी, तो ये भी 22 के अराउंड है, 11 होता तो थोड़ा ज़्यादा बेटर होता, 22 के अराउंड है। तो इस अकॉर्डिंग जो मैं एरिया देख रहा हूँ, मतलब हमारे लिए ये 37,400 से लेके अभी ये 39 का जो जोन बन गया ना, ये एक जोन है जहां पर कम से कम एटलीस्ट एक बाउंस चार्ट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर बन सकता है, ठीक है। इन दी एंड देखते हैं वो सही में होता है कि नहीं होता है। और बाउंस होगा तो लेवल कौन से इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाएंगे। पहला तो क्रूशियल एरिया देखो 40,400 डॉलर्स है, जो बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बन जाएगा। और अगर वो ब्रेक होता है तो price 44 के लेवल तक भी जा सकती है अकॉर्डिंग टू दिस. यहाँ पर जो मैंने आपको बताया हिडन बुलिश डाइवर्जेंस बनती है, लेकिन वहां पर अगर जाना है उसके लिए पहले 4400 ब्रेक होना चाहिए, जो हम देखेंगे ब्रेक होता है कि नहीं होता है, क्योंकि वहां पर अगर रिजेक्ट हो गए तो फिर थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हो जाएगा। तो अभी के लिए ये सेटअप बन रहा है, जैसे जैसे चेंज होगा हर दिन हम आपको update करते रहते हैं ताकि आप अपडेटेड भी रहें और सीखते भी रहें, क्योंकि जैसे जैसे कैंडल चेंज होती है ना, Volume चेंज होता है, RSI चेंज होता है, मार्केट का सेटअप चेंज होता है, उस अकॉर्डिंग सारी चीज़ें बहुत जल्दी चेंज होती है। तो इसलिए हम हर दिन सिखाने की कोशिश करते हैं ताकि आप अपडेटेड यहाँ पर हो। I hope इससे कुछ आपको सीखने को मिल रहा है। वैसे यूजली अगर हम देखेंगे यहाँ पर जो आ, मार्च का महीना होता है, वैसे हिस्टोरिकली अगर हम देखेंगे BTC के लिए इतना कुछ खास नहीं है, मोस्टली हमको यहाँ पर जो है करेक्शंस ही देखने को मिले हैं, स्पेशली एक बुल रन के बाद जब थोड़ा वीकनिंग ईयर्स यहाँ पर आते हैं तो वो भी इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ में यहाँ पर ये भी चीज़ ध्यान रखनी है कि अगला हफ्ता जो है हो सकता है स्टार्टिंग का हमको थोड़ा सा मे बी पॉजिटिव देखने को मिले अगर चीज़ें वैसी ही प्ले आउट करें जैसे हम बात कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम जो बात कर रहे थे यहाँ पर फाइनली फेडरल रिजर्व जो अपनी इंटरेस्ट रेट जो है उसको राइज कर सकते हैं, जो जिसको अगर आप देखेंगे कोविड के टाइम से उन्होंने ऑलरेडी इसको क्लोज टू जीरो यहाँ पर कर दिया था। तो फाइनली अब उसको इंक्रीज करने के लिए ये अग्री कर चुके हैं कि 25 बेसिस पॉइंट से इसको इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब 0.25 कर सकते हैं। लेकिन अगर इन्फ्लेशन नंबर्स और ज़्यादा हैं, जो बोल रहे हैं कि करंटली लास्ट टाइम आप देखोगे वो अराउंड सेवन पॉइंट एट के एट या फाइव के अराउंड थे I think seven point five के अराउंड थे। तो अगर इससे ज़्यादा आ गए टेन या ट्वेल्व ऐसा कुछ आ गया तो वो उसको 50 बेसिस पॉइंट से भी इंक्रीज कर सकते हैं पॉइंट फाइव तो उसका रिएक्शन पूरे फाइनेंशियल मार्केट में कहीं ना कहीं आ सकता है। मोस्टली लोगों का स्पेकुलेशन ये है कि जब भी ऐसा होता है तो मार्केट में, क्योंकि पहले प्रिंट किया पैसा तो मार्केट एकदम से ऊपर गया, अब थोड़ा सा उसको स्क्वीज करने की कोशिश करेंगे, इंटरेस्ट राइज करेंगे तो वहाँ पर मार्केट जो है थोड़ा डंप भी कर सकते हैं। तो फाइनेंशियल मार्केट भी कर सकते हैं। bitcoin पे कैसा रिएक्शन आता है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पर होना चाहिए, क्योंकि bitcoin ऐसे स्टॉक मार्केट और इनसे कोरिलेट होना नहीं चाहिए, लेकिन आज के डेट में बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस भी हैं। तो bitcoin के हिस्ट्री में भी फर्स्ट टाइम ऐसी चीज़ यहाँ पर हो रही है, तो वो इंपैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा देखने के लिए। तो ये फिफ्टीन और सिक्सटीन, टेंथ का ध्यान रखना, टेंथ ऑफ मार्च को इन्फ्लेशन नंबर आएंगे, वो इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा आ गए तो इसका मतलब वो फिफ्टी बेसिस पॉइंट से भी इंक्रीज कर सकते हो, और फिफ्टीन और सिक्सटीन का जो टाइम है इंपॉर्टेंट रहेगा। तो देखना है यहाँ पर मार्केट भी जो है किस तरह से रिएक्ट करता है। बाकी टेक्निकल्स जो है वो तो मैंने आपको बताई दी है, इसको हम फॉलोअप जो है यहाँ पर करते रहेंगे। तो गाइज आज के वीडियो में, आज संडे के update में यही सारी चीज़ें हैं। बाकी आपकी क्या व्यू पॉइंट्स है सारी चीज़ों को लेके, आपको क्या लगता है, आपके टेक्निकल्स क्या बोलते हैं, कमेंट्स में डाल के जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा, कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब करो। प्रेशर कुकर की सीटी भी बज रही है वहाँ पर, तो मेरा अब खाने का टाइम भी हो गया। I go and have something, you also go and have something. बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.